नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BUSSINESS NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज के हेडलाइंस पर।
110 अंक चढ़ा सेंसेक्स, रुपया एक पैसे बढ़ा और गोफर्स्ट की उड़ानें 31 अगस्त तक रहेंगी रद्द। परिचालन कारणों से विमानन कंपनी ने लिया फैसला।
आर्थिक संकट से जूझ रही गो फर्स्ट एयरलाइन ने अपनी सब उड़ानें 31 अगस्त तक के लिए रद्द कर दी है। परिचालन कारणों से विमानन कंपनी ने यह फैसला लिया है।
विमानन कंपनी ने यात्रियों से असुविधा के लिए माफी मांगी है। इससे पहले गो फर्स्ट एयरलाइन ने अपनी सभी उड़ानें 31 जुलाई तक के लिए रद्द कर दी थी। दरअसल भारी वित्तीय संकट में फंसी वाडिया वाडिया समूह की इस कंपनी ने 3 मई से ही अपनी सभी उड़ानें बंद कर रखी है। तब राष्ट्रीय कंपनी विधि न्यायाधिकरण एनसीएलटी ने यात्रा के लिए टिकट खरीदने वाले करीब पंद्रह लाख पाँच हजार यात्रियों को पाँच सौ सत्तानवे करोड़ चौपन लाख रुपए वापस करने की याचिका पर गोफर्स्ट के कर्जदाताओं की समिति तथा दिवाला व ऋण शोधन अक्षमता बोर्ड को नोटिस जारी किया था। Bureau report, INBCN NEWS.
Walls और फिटिंग्स कंपनी आतम वॉल्स लिमिटेड ने चालू वित्त वर्ष की प्रथम तिमाही के दौरान अपनी आय में 40 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है।
अप्रैल जून तेईस की अवधि में कंपनी ने 10 करोड़ 40 लाख की कुल आय पर शून्य दशमलव चौरासी करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया है। कंपनी के प्रबंध निदेशक अमित जैन ने कहा कि हमने नए बाथरूम फिटिंग उत्पाद तैयार करने के लिए रिसर्च एवं डेवलपमेंट तथा मार्केटिंग पर पर्याप्त निवेश किया है। Bureau report, INBCN NEWS.
चालू वित्त वर्ष 2023 और 24 में भारतीय दूरसंचार कंपनियों का परिचालन लाभ 15 प्रतिशत तक बढ़कर एक दशमलव दो लाख करोड़ रुपए पर पहुंचने का अनुमान है। क्रिसिल रेटिंग्स ने सोमवार को यह जानकारी दी।
इसके अनुसार दूरसंचार कंपनियों का परिचालन लाभ इससे पिछले साल एक करोड़ चार लाख रुपए था। बढ़ती खपत के बीच बड़े डेटा पैक की मांग चालू वित्त वर्ष में उद्योग के लाभ वृद्धि का प्रमुख कारण होगी। एजेंसी के उप मुख्य रेटिंग अधिकारी मनीष गुप्ता ने कहा कि प्रति ग्राहक औसत कमाई, जिसमें पिछले कुछ वर्षों से गिरावट दर्ज की गई है, या निकट भविष्य में शुल्क में कोई बड़ी बढ़ोतरी न होने के बावजूद आठ से दस प्रतिशत बढ़ेगा, क्योंकि दूरसंचार कंपनियां फोर जी ग्राहकों को फाइव जी सेवाओं पर ला रही है। इस वित्त वर्ष में डेटा का इस्तेमाल पिछले वित्त वर्ष के प्रति माह बीस जीबी से बढ़कर तेईस से पच्चीस जीबी प्रति ग्राहक होने और शुल्क योजनाओं को दुरुस्त किए जाने से परिचालन लाभ में वृद्धि होगी। Bureau report, INBCN NEWS.
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने सोमवार को कहा कि जनधन योजना के जरिए आए बदलाव और डिजिटल परिवर्तन ने देश में वित्तीय समावेशन में क्रांति ला दी है। उन्होंने कहा कि इसके जरिए 50 करोड़ से अधिक लोगों को औपचारिक बैंकिंग प्रणाली में जोड़ा गया, न जिनकी संचयी जमा राशि दो लाख करोड़ रुपए से अधिक है।
प्रधानमंत्री जनधन योजना की नौवीं वर्षगांठ पर सीतारमन ने कहा कि पचपन दशमलव पाँच प्रतिशत बैंक खाते महिलाओं द्वारा खोले गए हैं और सड़सठ प्रतिशत खाते ग्रामीण अर्ध शहरी क्षेत्रों में खोले गए हैं। योजना के तहत जन बैंक खातों की संख्या मार्च 2015 में 14 करोड़ बहत्तर लाख से तीन दशमलव चार गुना बढ़कर 16 अगस्त 2023 तक पचास दशमलव शून्य नौ करोड़ हो गई। कुल जमा राशि भी मार्च 2015 तक 15,670 करोड़ रुपए से बढ़कर अगस्त 2023 तक दो लाख तीन हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गई। Bureau report, BCN news.
वैश्विक बाजारों में मजबूती के रुख और एचडीएफसी बैंक में लिवाली से स्थानीय शेयर बाजार में दो कारोबारी सत्रों के बाद सोमवार को फिर से तेजी लौटी। बीएसई का 30 शेयरों पर आधारित सूचकांक सेंसेक्स 110 अंक यानी शून्य दशमलव सत्रह प्रतिशत की बढ़त के साथ चौसठ हजार नौ सौ छियानवे दशमलव साठ अंक पर बंद हुआ।
अंतरबैंक विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में रुपया एक पैसे मामूली बढ़त के साथ बयासी दशमलव तिरसठ प्रति डॉलर पर बंद हुआ। विशेषकर जापानी संस्थागत निवेशकों तथा तेजड़ियों की लिवाली के बल पर बीएसई के स्मॉल कैप इंडेक्स में 242 अंकों का उछाल आया और यह छत्तीस हजार दो सौ अट्ठानवे अंक की नई ऊंचाई पर पहुंच गया। इसी तरह बीएसई मिड कैप में एक सौ इक्यासी अंकों की तेजी आई और यह तीस हजार आठ सौ निन्यानवे अंक पर बंद हुआ। शुक्रवार को ऊंचे मूल्यों पर मुनाफा वसूली के कारण मिड और स्मॉल कैप शेयरों में भी गिरावट आई थी। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की हेडलाइंस पर।
110 अंक चढ़ा सेंसेक्स, रुपया एक पैसे बढ़ा और गो फर्स्ट की उड़ानें 31 अगस्त तक रहेंगी रद्द। परिचालन कारणों से विमानन कंपनी ने लिया फैसला।
BCN News के हिंदी समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए BCN News. नमस्कार।